नमस्कार, आप देख रहे हैं skynet TV India. पेश आज के मुख्य समाचार।
उज्जैन के श्री महाकाल लोक में देश के पहले हेल्दी और हाइजेनिक फ़ूड स्ट्रीट प्रसादम का लोकार्पण रविवार को मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने किया। इस फ़ूड स्ट्रीट को एक करोड़ पचहत्तर लाख रुपए की लागत से तैयार किया गया है। शुभारंभ अवसर पर केंद्रीय स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्री डॉक्टर मनसुख मांडविया भी साथ रहे। इसके बाद देश भर में सौ स्थानों पर यह स्ट्रीट खोले जाएँगे। यहाँ समोसे, कचौड़ी और जंक फ़ूड के साथ प्लास्टिक पर पूरी तरह प्रतिबंध रहेगा। फरवरी के प्रथम सप्ताह में इसे पूरी तरह शुरू कर दिया जाएगा। अयोध्या में 22 जनवरी को रामलला की प्राण प्रतिष्ठा होनी है, फिर 23 जनवरी से सभी भक्त दर्शन कर सकेंगे। कोई भक्त बिना दर्शन किए वापस न लौटे, इस पर ट्रस्ट विचार कर रहा है। भीड़ होने पर रामलला का दरबार 15 से 18 घंटे तक खुला रह सकता है। वहीं भगवान राम के ससुराल मिथिला से 500 लोग 5000 उपहार लेकर अयोध्या पहुँचे हैं। उपहार टोकरियों में, हंडियों में हैं। इनमें वस्त्र, फल, मेवा, पकवान, चांदी के खड़ाऊ और आभूषण शामिल हैं। मध्य प्रदेश के मंत्री Kailash Vijayvargiya राम मंदिर के संघर्ष से जुड़ी पाँच साल की प्रमुख घटनाएँ वीडियो के माध्यम से सुनाएँगे। इस संबंध में सोशल मीडिया पर एक पोस्ट उन्होंने की है। वीडियो पोस्ट में विजयवर्गीय कह रहे हैं कि 500 वर्ष के संघर्ष के बाद भगवान राम अपने भवन में जाएँगे। इंदौर के विशेष न्यायालय ने पिछले दिनों भ्रष्टाचार के ज़रिए आय से अधिक संपत्ति अर्जित करने के मामले में फैसला सुनाया है। आरोपी डिप्टी कलेक्टर की मौत हो चुकी है, लेकिन कोर्ट ने उनकी पत्नी, बेटी, दामाद और समधन की एक करोड़ अट्ठाईस लाख अठारह हज़ार की संपत्ति जब्त कर शासन को सौंपने के आदेश दिए हैं। इसमें वाहन, मकान, प्लाट, कृषि भूमि आदि शामिल हैं। डिप्टी कलेक्टर की संपत्ति आय से तीन सौ छप्पन दशमलव नौ छह प्रतिशत अधिक पाई गई है। भारत के प्रधानमंत्री Narendra Modi पर अपमानजनक टिप्पणी करने वाली महिला मंत्री मरियम शिउना को कैबिनेट से सस्पेंड कर दिया गया है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक शिउना के अलावा दो नेताओं मालसा और हसन जिहान को भी सस्पेंड किया गया है। दरअसल इन नेताओं ने प्रधानमंत्री मोदी के लक्षद्वीप दौरे को लेकर आपत्तिजनक टिप्पणी की थी। स्वच्छता सर्वेक्षण 2023 में मध्य प्रदेश को छह नेशनल अवार्ड मिलेंगे। पिछली बार सफ़ाई में सिक्सर लगाने वाला इंदौर फिर नेशनल अवार्ड की लिस्ट में शामिल है। भोपाल को बेस्ट कैपिटल सिटी या बेस्ट सस्टेनेबल कैपिटल अवार्ड भी मिल सकता है। वहीं रैंकिंग भी सुधरने की उम्मीद है। पिछली बार छठी रैंकिंग आई थी, अमरकंटक, महू और बुधनी भी नेशनल अवार्ड की कैटेगरी में शामिल किए गए हैं। हालाँकि रैंकिंग और अवार्ड के बारे में 11 जनवरी को ही पता चल सकेगा। इस दिन दिल्ली में कार्यक्रम होगा। मध्य प्रदेश के मंत्री Kailash Vijayvargiya ने कहा कि माँ अहिल्या का शहर इंदौर हमारे सपनों का एक दौर है। यह संकल्पों को सिद्धि में बदलने वाला शहर है। सफ़ाई और खान पान में नंबर वन इंदौर को अब हम यातायात में भी नंबर वन बनाएँगे।
नए साल के जश्न के बाद लोगों को अब तक तेज ठंड से राहत नहीं मिली है। रविवार सुबह से शहर में कोहरा छाया हुआ है। शहर के कुछ हिस्सों में सुबह नौ बजे से हल्की बूंदाबांदी हुई। रविवार सुबह इंदौर में न्यूनतम तापमान तेरह डिग्री दर्ज किया गया। वहीं शनिवार को शहर में तेज गति से चली ठंडी हवाओं की वजह से दिन भर लोग ठिठुरते रहे। हालांकि शनिवार को कुछ देर के लिए सूरज निकलने पर लोगों ने राहत की सांस ली। कल दिन भर की प्रमुख खबरों के साथ फिर मिलते हैं, तब तक के लिए शुभ रात्रि।